दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वह यह है कि हमें आरओ का पानी क्यों नहीं पीना चाहिए। वैसे तो यह सवाल आप में से बहुत से लोगों के मन में आया होगा कि हमें आरओ का पानी पीना चाहिए या नहीं। तो चलिए जानते हैं इसका कारण और विज्ञान के नजरिए से इसका जवाब समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि आरओ वाटर प्यूरिफिकेशन सिस्टम काम कैसे करता है। दोस्तों, आरओ यानी कि रिवर्स ऑस्मोसिस यह एक highly effective water purification system है जो कि पानी से धातु, कीटनाशक और अन्य हानिकारक चीजों को निकाल फेंकता है और इस प्रोसेस में पानी को एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से गुजारा जाता है और जो केवल पानी के अणुओं को ही पास होने देता है और अन्य सभी प्रकार के कणों को बाहर निकाल देता है। अब सवाल यह उठता है कि अगर आरओ पानी को इतने अच्छे तरीके से साफ करता है तो फिर इसके पानी को पीने में समस्या क्या है। तो आपको बता दें कि आरओ सिस्टम न केवल हानिकारक पॉल्यूटेंट्स को बाहर निकालता है बल्कि आवश्यक मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम को भी हटा देता है और यह मिनरल्स हमारे बॉडी के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं और इनकी कमी से हमारी सेहत पर बहुत ही बुरा असर भी पड़ता है। इसके अलावा आरओ का जो प्रोसेस है वह पानी का पीएच लेवल को भी बदल देता है, जिससे कि यह और ज़्यादा अम्लीय यानी कि एसिडिक हो जाता है। हमारी बॉडी का नॉर्मल पीएच लेवल बैलेंस रहना चाहिए, जबकि अम्लीय पानी का सेवन करने से शरीर का पीएच अनबैलेंस्ड हो जाता है। इसके अलावा कई साइंटिफिक स्टडी में इसके बारे में गहराई से भी रिसर्च की गई है और कुछ स्टडी में यह भी पाया गया है कि आरओ का पानी लंबे समय तक पीने से शरीर में मिनरल्स की कमी हो सकती है, जो कि हड्डियों को कमजोर, दांतों की समस्याएं और कई दूसरे हेल्थ इश्यूज का कारण बन सकता है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने इस बारे में दिशा निर्देश जारी किए हैं। दोस्तों, इनके अनुसार प्रति लीटर पानी में tds की मात्रा 300 मिलीग्राम से कम होनी चाहिए। अगर एक लीटर पानी में 300 मिलीग्राम से 600 मिलीग्राम तक tds हो तो उसे पानी पीने योग्य माना जाता है। हालांकि अगर एक लीटर पानी में tds की मात्रा 900 मिलीग्राम से ज्यादा है तो वह पानी पीने योग्य नहीं माना जाता है। और साथ ही साथ इनके अनुसार पानी में कुछ जरूरी मिनरल्स की मात्रा भी होनी चाहिए ताकि हमारे स्वास्थ्य के लिए सुरक्षित और फायदेमंद हो, जबकि आरओ के पानी में इन मिनरल्स की कमी होती है और जिससे आदर्श पानी नहीं माना जाता है। अब सवाल यह उठता है कि जब आरओ का पानी हमारी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है तो हमें फिर क्या करना चाहिए। तो इसके लिए आप अपने आरओ सिस्टम में मिनरल कांटे को जोड़ सकते हो जो कि पानी में आवश्यक मिनरल्स को वापस से जोड़ता है। इससे पानी की क्वालिटी और स्वास्थ्य लाभों में सुधार हो सकता है। आरओ के अलावा अल्ट्रावायलेट यानी कि यूवी और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन यानी कि यूएफ और अदर वाटर प्यूरिफिकेशन टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है और ये पानी से हानिकारक बैक्टीरिया को हटाते हैं लेकिन जरूरी मिनरल्स को नहीं हटाते। देखिए, यहाँ पर एक बात आपको जानना बहुत जरूरी है और वह यह है कि अगर आप आरओ का पानी पीते हैं तो आप यह सुनिश्चित कर लें आपकी डाइट बैलेंस्ड हो, यानी कि उसमें पर्याप्त मात्रा में मिनरल्स और पोषक तत्व शामिल हो। यह आपके शरीर को बहुत ही जरूरी मिनरल्स की कमी को पूरा करने में मदद करेगा।
आरओ का पानी पीने के अलावा कुछ अन्य बातें भी हैं जिसका आपको बहुत ही ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि पानी पीने से पहले उसे उबाल लें, खास करके अगर आप नेचुरल सोर्स से पानी लेते हो तब। और तो और टाइम टाइम पर आप अपने आरओ सिस्टम की फिल्टर को बदलते रहें ताकि यह सही तरीके से काम करता रहे और पानी की क्वालिटी की नियमित जांच करें ताकि आप इंश्योर कर सके कि यह पानी पीने के लिए सेफ है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि यह जानकारी पसंद आई हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।